दोस्तों, क्या होता है ना कि किसी भी टाइप का कंटेंट क्रिएट करने से पहले आपको बड़ा ध्यान देना पड़ता है, केयरफुल होना पड़ता है कि 100% लोगों को आपकी बात समझ में आ रही है नहीं। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Short Story को। Short Story को बड़ा ध्यान से, बहुत चीजें ध्यान में रखकर लिखा जाता है। बड़ा कमाल का फॉर्म ऑफ आर्ट है, लिटरेरी आर्ट है। इस वीडियो में मैंने Short Story को बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की है। चलिए शुरू करते हैं।
पहले मैं आपको Short Story का मतलब बता देता हूँ, फिर इसके आगे हम लोग डिस्कस करेंगे इसके कैरेक्टरिस्टिक्स। सबसे पहले तो Short Story का मतलब होता है एक ऐसी छोटी सी स्टोरी जिसे आधे, एक, डेढ़ या दो घंटे में एक सिटिंग में पढ़ा जा सकता है। इसके लिए आपको बहुत सारी सेटिंग्स नहीं करनी पड़ेगी जैसे नोवेल्स में की जाती है, और इसको लिखते समय राइटर को बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। अब हमें डिफरेंस समझना पड़ेगा Short Story, नोवेला और नोवेल के बीच में। Short Story तो दोस्तों बहुत छोटी होती है, यानी इसको एक सेटिंग में पढ़ा जा सकता है एक डेढ़ घंटे में, जबकि नोवेला उससे थोड़ी बड़ी होती है और नोवेल उससे भी बड़ी होती है। नोवेल और Short Story के बीच में नोवेला आती है, जिसकी लेंथ Short Story से तो लंबी होती है लेकिन नोवेल से छोटी होती है। तो Short Story बहुत छोटी होती है जिसे एक सेटिंग में पढ़ा जा सकता है। अब ये कोई नई चीज़ नहीं है दोस्तों, मतलब ऐसा नहीं है कि Short Stories का जन्म मॉडर्न टाइम में हुआ है, ये काफ़ी पुरानी है। आप देख लो महाभारत में छोटी-छोटी कहानियाँ चलती आई हैं, बुद्धिस्ट लिटरेचर में जातक कथाएं, पंचतंत्र की कहानियाँ, अरेबियन नाइट्स, ये सारी की सारी Short Stories तो हैं। लेकिन हाँ, लेकिन ऐसा कहा जा सकता है कि ये कहानियाँ मॉडर्न टाइम की Short Stories से मेल नहीं खाती। मतलब आज की डेट में आप अगर Short Story को देखोगे तो बहुत रिफाइन हो गई है Short Story. ऐसा कहा जाता है कि मॉडर्न Short Story राइटर्स तो एक तरह के आर्टिस्ट हैं जिन्होंने अपने आप को Short Stories में इतना निखारा है, क्योंकि इन लोगों ने Short Stories को बड़ा क्लोजली ऑब्जर्व किया है। इसलिए आप कैथरीन मैन्सफील्ड और ओ हेनरी जैसे राइटर्स को देखो जिन्होंने सिर्फ Short Stories के दम पे इतनी इंटरनेशनल फेम हासिल की है। एक फ्रेंच राइटर थे गाय डी मोपासा, इनको दोस्तों मॉडर्न Short Story का फादर कहा जाता है। अमेरिका में एडगर एलन पो ने बड़ा फेमस किया था Short Stories को। वो अपनी हॉरर Short Stories लिखा करते थे। आप इनकी Short Stories पढ़ोगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे कितना डरावना एनवायरनमेंट क्रिएट किया है इस राइटर ने। अब मैं बात करता हूँ Short Story के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की जो आपको नोट करते हुए चलने चाहिए। सबसे पहली बात तो राइटर को जितना कम कंटेंट लिखना होगा, जितना शॉर्ट कंटेंट लिखना पड़ेगा, उतना ही काफ़ी सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। Short Story में बहुत चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। पहली चीज़ तो हमें अपनी कहानी के अंदर रीडर का अटेंशन ग्रैब करके रखने की ज़रूरत है। आप कहानी को एक डल तरीके से चालू करके और एंड में इंटरेस्टिंग नहीं बना सकते, आपको शुरू से उसका अटेंशन ग्रैब करके रखने की ज़रूरत है ताकि वो रीडर को एंटरटेन करती हुई चले स्टोरी। तो इसके लिए हमें सबसे पहली चीज़ क्या ध्यान रखनी होगी, फालतू वर्ड्स बिल्कुल भी ना हो। शुरू से रीडर को समझ में आना चाहिए कि आप किस चीज़ पे स्ट्रेस डालने की कोशिश कर रहे हो, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली एक मैसेज जरूर डालना होगा Short Story के अंदर। और इस टाइप की कहानी लिखने के लिए आपको ऐसे कैरेक्टर्स को चुनना पड़ता है जो हमारे डे टू डे लाइफ से मेल खाते हो, यानी आसपास हम जैसे लोग देखते हैं ना वैसे ही। स्टोरी को चाहे इंटरेस्टिंग वर्ड्स ही डाल के बनाओ, लेकिन ज़्यादा लंबा नहीं करना। ज़्यादा लंबा करोगे तो रीडर बोर हो जाएगा, और ज़्यादा छोटा भी नहीं करना जिससे कैरेक्टर ही अच्छे से डेवलप ना हो पाए। जितना हो सके रियलिस्टिक रखना ज़रूरी है।
और मोस्ट इंपॉर्टेंटली रियलिस्टिक रखना इसलिए ज़रूरी है ताकि रीडर कनेक्ट कर सके। इंपॉर्टेंट बात यह है कि सुपर नेचुरल एलिमेंट्स तो बिल्कुल भी नहीं डालने चाहिए, बचना चाहिए सुपर नेचुरल एलिमेंट्स डालने से स्टोरी में। एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि कैरेक्टर्स जितने कम से कम हो उतना ज़्यादा अच्छा है। अगर कैरेक्टर्स ज़्यादा होंगे तो ओवर क्राउडिंग हो जाएगी, जिससे एक भी कैरेक्टर अच्छे से डेवलप नहीं हो पाएगा। एक चीज़ ये है कि राइटर को अपना एक सिग्नेचर स्टाइल अपनाना चाहिए। जैसे ओ हेनरी का एक सिग्नेचर स्टाइल ये है कि वो स्टोरी को खत्म करते हुए एक सस्पेंस रिवील करते हैं, जिससे लोगों का इंटरेस्ट बना रहता है कि एंड में ज़रूर कुछ ना कुछ होगा। अगर ओ हेनरी ने स्टोरी लिखी है, इसका मतलब यह है कि एंड में ज़रूर कोई सस्पेंस होगा। इसलिए पढ़ने वाला शुरू से एंड तक स्टोरी में इंटरेस्ट लेता है और एक एक वर्ड को ध्यान से पढ़ता है। एक चीज ये है ध्यान देने वाली कि स्टोरी का कोई ना कोई पर्पज होना चाहिए और सारे कैरेक्टर्स उस पर्पज से जुड़े हुए होने चाहिए। कोई भी कैरेक्टर उस पर्पज से बाहर नहीं होना चाहिए, ओवर क्राउडिंग तो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। एक चीज ये कि शॉर्ट स्टोरीज लेंथ में बहुत छोटी होती है दोस्तों। नोवेल्स के अंदर तो हम कैरेक्टर्स को अच्छे से डेवलप कर सकते हैं, क्योंकि नोवेल की तो कोई लिमिट ही नहीं हो सकती, 400-500 पन्ने की भर सकते हैं। लेकिन शॉर्ट स्टोरी कुछ ही पन्नों की होती है, तो इसके अंदर क्या है, कैरेक्टर को डेवलप करना एक चैलेंज की तरह होता है। अगर कैरेक्टर अच्छे से डेवलप नहीं हो पाया तो रीडर क्या है, उससे कनेक्शन फील नहीं कर पाएगा, और कनेक्शन फील नहीं कर पाएगा तो वो स्टोरी को ज़्यादा लंबे टाइम तक याद नहीं रख पाएगा। अब एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता हूँ, कुछ जगहों पर अगर आपको शॉर्ट स्टोरी को चार्मिंग बनाना है तो कुछ जगहों पर आपको ड्रामा की तरह इसके अंदर डायलॉग्स भी ऐड करने चाहिए। जैसे ड्रामा में डायलॉग्स होते हैं ना, उस तरीके से। इससे क्या है, स्टोरी थोड़ी चार्मिंग बनती है। और उस डायलॉग में भी एक चीज़ ध्यान देने वाली ये है कि वो छोटा हो, ब्रीफ हो, और उसके अंदर काम का कंटेंट हो, एक मतलब स्पेशल लाइन हो, और जहाँ ज़रूरत हो वहीं पर ऐड करना चाहिए, बेमतलब नहीं। स्टोरी में आपको एटमॉस्फेयर का ध्यान देना भी ज़रूरी है दोस्तों। जैसे कोई डिटेक्टिव स्टोरी है तो आपको क्या करना है, माहौल ऐसा खौफनुमा बनाना है और मिस्ट्री वाला बनाना है ताकि लोग कनेक्ट कर सकें। जैसे मजाकिया स्टोरी है तो कॉमिक एलिमेंट्स शामिल करने चाहिए। और शॉर्ट स्टोरी ज़्यादा लंबी नहीं होती तो वर्ड्स की इकोनॉमी समझना भी बहुत ज़रूरी है दोस्तों। मतलब हर एक शब्द ऐसे ऐड करना चाहिए जो शब्द कहानी को एक स्टेप आगे ले जाता हो। लैंग्वेज सिंपल से सिंपल होनी चाहिए, कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज का यूज़ नहीं करना, हार्ड वोकेबलरी का यूज़ नहीं करना। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो ये कि शॉर्ट स्टोरी जो होती है ना, वो नोवेल से ज़्यादा ड्रामा के क्लोज होती है दोस्तों। क्योंकि ड्रामा के क्लोज मैंने इसलिए बोला, ड्रामा और शॉर्ट स्टोरी दोनों में आपको वर्ड्स के सिलेक्शन का ध्यान देना पड़ता है, दोनों में टेक्निक की जरूरत होती है और डिसिप्लिन की जरूरत होती है। लेकिन ड्रामा में कुछ ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस होती है, उतनी रेस्ट्रिक्शंस हमारी शॉर्ट स्टोरी में नहीं होती है। ड्रामा हमेशा ऑब्जेक्टिव होता है, शॉर्ट स्टोरी सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव कुछ भी हो सकती है। अब लास्ट में इस वीडियो को खत्म करते हुए मैं आपको शॉर्ट स्टोरी के कुछ टाइप्स बताता हूँ। सबसे पहले तो love story, adventure story, detective story, psychological story, sci fi story यानी कि साइंस फिक्शन, और मॉरल और सोशल स्टोरी। ये कुछ टाइप्स हैं शॉर्ट स्टोरीज के, इनसे भी ज़्यादा हो सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद।